तो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज का हमारा जो वीडियो है वो रॉयल एनफील्ड की बुलेट 350 या फिर Classic 350 या फिर आपके पास कोई भी रॉयल एनफील्ड की बाइक हो या आप लेना चाह रहे हो या अभी अभी आपने न्यू ब्रांड ली हो, तो ये वीडियो आप सभी के लिए है। आज हम इस पर बात करने वाले हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी बाइक हमेशा ही फिट रहे, उसमें कोई दिक्कत या परेशानी ना आए और वो हमेशा ही देखने में ऐसी लगे कि अभी न्यू ब्रांड है, अभी अभी इसको शोरूम से निकाल कर लाए हैं, तो ये आप बिल्कुल सही वीडियो पर हो। आज हम इस वीडियो में कुछ एक ऐसी बातें करने वाले हैं, मैं आपको कुछ एक टिप्स देने वाला हूँ इस तरीके से कि आपकी बाइक हमेशा ही न्यू ब्रांड बनी रहे, और आपको कुछ एक बातें ऐसी भी बताने वाला हूँ जिनसे आपकी बाइक में जब तक आप बाइक रखोगे, अगर उस सारे टिप्स को फॉलो करोगे जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपकी बाइक में कभी भी कोई भी परेशानी नहीं आएगी और आपको कभी भी सर्विस स्टेशन का खासकर मुंह नहीं देखना पड़ेगा। जब आपकी सर्विस ड्यू होगी तभी आपको जाना पड़ेगा, अदरवाइज़ किसी और दिक्कत या परेशानी की वजह से आपको सर्विस स्टेशन नहीं जाना पड़ेगा। आप यकीन मानिए ये वीडियो आपके बहुत से पैसे बचाने वाली है। तो वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। और जो लोग न्यू जुड़े हैं उनसे मैं यही कहना चाहता हूँ कि जल्दी से जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। और जो व्यूवर्स मुझे देखते हैं उनसे मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप वीडियो देखते हो, मुझे पता चल जाता है कि आप वीडियो देख रहे हो, आप वीडियो पर लाइक भी कर देते हो, पर आपके कमेंट्स नहीं आते हैं और आपके कमेंट्स आने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं मेरे लिए, क्योंकि यही मुझे प्रेरणा देते हैं आपके लिए वीडियो और ज़्यादा बनाने की और ज़्यादा टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बताने के लिए। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आपके पास जो बाइक है वो प्योर लोहे की बनी हुई है, उसमें कोई भी पार्ट्स ऐसा नहीं है जो प्लास्टिक या फाइबर का हो। तो आप ये जानते हो कि अगर आपके पास लोहे की कोई चीज़ होती है तो उसकी केयर भी उतनी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है, खासकर पानी से, क्योंकि अगर वो पानी के संपर्क में ज़्यादा आएगी तो उसमें जंग लग सकता है। तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि इसमें कुछ पर्टिकुलरली पॉइंट होते हैं जिनको एक्स्ट्रा केयर करना, उनकी एक्स्ट्रा सफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। जो आप ये चेसिस फ्रेम और सम्प गार्ड के बीच वाला एरिया देख रहे हैं, यहाँ पर आपका मिट्टी या डस्ट वगैरह फंसी रह जाती है। जब आप सर्विस स्टेशन में बाइक सर्विस कराने के लिए जाते हैं तब वो यहाँ पर प्रेशर मार के वो तो निकाल देते हैं, पर कई भाई ऐसे होंगे जो घर में अपने नलके से पाइप लगाकर धोते होंगे अपनी बाइक को। तो मैं उनसे यही कहना चाहता हूँ कि आप घर में जो बाइक धोते हैं तो वो आप नॉर्मली तो धो सकते हो, पर जब बात आती है डीप क्लीनिंग की तो वो आप नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो प्रेशर के साथ ही आपकी बाइक वॉश होगी। और जो आपका मिडल वाला स्टैंड होता है, इसके बीच वाला जो एरिया होता है, यहाँ पर भी आपका मड जो है वो फंसा रह जाता है। और जब आप समझते हो कि जब मड किसी जगह में फंस जाता है तो जब उसके ऊपर पानी लगता है तो वो काफ़ी लंबे टाइम तक गीला ही रहता है। और जब लोहे के संपर्क में कोई गीली चीज़ काफ़ी लंबे टाइम तक टिक रही हो तो उसमें जंग लगने की संभावना उतनी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो हमेशा ही मेक श्योर करें कि जो मैं आपको ये एरिया दिखा रहा हूँ इसमें किसी तरीके का कीचड़ या मिट्टी ना फंसी हुई हो। और ख़ासकर जो आपका फ्रंट वाला मडगार्ड है, इसका ये वाला जो एरिया होता है, ये बहुत जल्दी जंग लगने की वजह से गल जाता है। तो इसमें जब भी आप वॉश करवाएँ या कभी आप देखें कि यहाँ पर मिट्टी लगी हुई है तो उसको बिल्कुल प्रेशर पानी का मरवा कर उसको साफ़ करवा लें ताकि आपके बाइक में जंग ना लगे। और जो फ्रंट वाला आपका मरगाड़ है, इसमें ये नट बोल्ट है, इस वाले एरिया में भी मिट्टी फंसी रह जाती है, जिसकी वजह से ये भी जंग लगने की वजह से गल जाता है और आपको फिर मरगाड़ में से साउंड आने लगती है। तो ये छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो आपके पैसे भी बचाएँगे और आपकी बाइक को न्यू ब्रांड जैसा भी रखेंगे। और साथ साथ मैं आपको इस वीडियो में वॉश करके भी दिखाने वाला हूँ बाइक और उसके बाद आपको बताने वाला हूँ कि जो सर्विस स्टेशन में आप बाइक वॉश करवाते हो उसमें आपको और क्या बातों का ध्यान रखना है। और जो ये वाला आपका एरिया होता है जहाँ पर आपका मिडल स्टैंड लगा होता है, यहाँ पर भी आप अपने जो जिस सर्विस स्टेशन में भी आप वॉश करवाते हो अपनी बाइक को, उनको बोलो कि वो चैसिस के नीचे वाला जो एरिया होता है उसमें भी प्रेशर मारे। और ख़ासकर जो ये सम्प गार्ड है ये भी आपकी बाइक को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है। अगर ये सम्प गार्ड आप नहीं लगाते हो तो डायरेक्ट जो कीचड़ है वो आपके चैसिस फ्रेम के बीच में फंस फंस जाएगा, इंजन और चैसिस फ्रेम के, तो वहाँ पर वो दिक्कत पैदा कर सकता है। तो आप देख रहे हैं, मैं आपको मेरी बाइक वैसे तो साफ़ थी, पर मैं वीडियो के लिए आप सभी के लिए अपनी बाइक को एक बारी प्रेशर मार के दिखा रहा हूँ आपको कि किस किस एरिया में प्रेशर मारना ज़रूरी हो जाता है। तो फटाफट से मैं आपको बताता हूँ। तो ये जो चैसिस फ्रेम के नीचे वाला एरिया है इसमें हमने प्रेशर मार लिया है और उसके बाद जो इसका फ्रंट वाला मरगाड़ था उसमें भी प्रेशर मार के साफ़ कर लिया। और जो ये आपका मिडल स्टैंड है इसके बीच वाला एरिया जो होता है इसमें भी प्रेशर मारना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो आप ध्यान रखिए और जब आप सर्विस स्टेशन में जाते हो सर्विस कर, वॉशिंग करवाने के लिए तो ये पर्टिकुलर एरियाज़ होते हैं कुछ, इनमें आप एक बारी खुद से चेक कर लीजिए तो ज़्यादा बेटर होगा कि यहाँ पर कोई मिट्टी वगैरह तो नहीं फंसी है। और जो सलेंसर होता है इसका जो कवर है इसके बीच में भी मिट्टी फंस जाती है, तो इस वाले एरिया में भी प्रेशर मरवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो ये तो रही बात वॉशिंग की। तो चलिए अब बात करते हैं कि वॉशिंग तो हो गई आपकी बाइक की, आपने जो ये मैंने आपको एरियाज़ बताए हैं आपने इनके ऊपर अच्छे ढंग से पानी का प्रेशर मरवा लिया, अपनी बाइक को अच्छे ढंग से वॉश करवा लिया। पर एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी भी अपनी बाइक को सर्फ या सिर धोने वाले शैम्पू से वॉश मत करवाइए। बहुत सारे सर्विस स्टेशन ऐसे हैं जो नहाने, कपड़े धोने के साबुन तक से आपकी बाइक को वॉश कर देते हैं, कपड़े धोने के सर्फ से आपकी बाइक को वॉश कर देते हैं या सर धोने वाले शैम्पू से आपकी बाइक को वॉश कर देते हैं। मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि आप अमेज़ोन से एक प्रॉपरली बाइक का या कार का वॉशिंग शैम्पू आता है उसको यूज़ कीजिए, उससे आपके पेंट की जो लाइफ है वो भी बड़ी रहेगी और आपकी बाइक में एक्स्ट्रा शाइन भी आ जाएगी। तो अगर वो अपने पास आप लेकर रख लेते हैं और जब भी आप सर्विस स्टेशन जाते हैं तो अपने पास से वो दे सकते हैं उनको कि आप इससे मेरी बाइक धोइए, तो वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि हमने वॉश तो कर लिया, वॉश करने के बाद बाइक के ऊपर एयर मरवानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। जैसा आप इसमें देख पा रहे होंगे कि अब मैंने वॉशिंग के बाद इसमें एयर मारनी स्टार्ट कर दिया है। पर्टिकुलरली जो इसका हेड वाला एरिया है, इसमें पानी फंसा रह जाता है। और मैं आपसे ये भी कहना चाहता हूँ कि जिस सर्विस स्टेशन में आपके एयर की फैसिलिटी ना हो, उसमें बिल्कुल भी अपनी बाइक को वॉश मत करवाइए, क्योंकि आप ये तो जानते हो कि आपकी बाइक लोहे की बनी हुई है तो उसमें जिस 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 जगह में पानी रुक जाएगा वहाँ पर जंग लगना लाजमी हो जाता है। तो जब आप एयर के प्रेशर से उस पानी को, एक्स्ट्रा पानी जो उस इन वाले एरियाज़ में होता है उसको एयर के प्रेशर से बाहर निकाल देते हो, तो उसमें जंग भी कभी नहीं लगेगा। जैसा मैं आपको दिखा रहा हूँ इस वीडियो में, मैंने एयर प्रेशर से जहाँ जहाँ मेरे को दिख रहा था, जो भी नट बोल्ट थे या इसका चैसिस फ्रेम वाला एरिया था, साइड स्टैंड था, शोकर्स थे पीछे, या फिर इसका मिडल स्टैंड था, इसका इंजन था, इसका मैं आपको सारा दिखा रहा हूँ, अभी आप देख लीजिए। तो ये पर्टिकुलर ये एरियाज़ होते हैं जहाँ पर एयर मारना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और ये खासकर जो अब न्यू जनरेशन की आपकी बाइक्स आ रही है, इसमें इलेक्ट्रिक पार्ट बहुत ज़्यादा है, तो इसमें एयर लगाना आपका और ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि अगर एयर नहीं लगेगी तो जो उसके इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है उसमें भी आपका फ़र्क आएगा। आपके जो सेंसर्स हैं अगर उसमें पानी लग गया तो उसकी वजह से भी आपकी बाइक एरर कोड देने लगेगी। तो आप जब भी वॉश करवाएं ये हमेशा ही मेक श्योर करें कि उसमें एयर प्रेशर के साथ जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। इससे आपके दो फ़ायदे होंगे, एक तो आपकी बाइक की लाइफ जो है वो बनी रहेगी क्योंकि उसमें जंग नहीं लगेगा, एयर के साथ जो एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा। और दूसरा, जो एरर कोड्स आ रहे हैं आजकल न्यू न्यू बाइक में, बहुत सी कंप्लेंट आ रही हैं ऐसी कि बाइक में बहुत सारे एरर कोड आ रहे हैं, उनके सेंसर ख़राब हो रहे हैं, तो उसका भी एक कारण ये जो पानी होता है ये हो सकता है। तो आप जितना अच्छे ढंग से अपनी बाइक की केयर करोगे, जितने अच्छे ढंग से आप समझोगे कि आपकी बाइक चाहती क्या है, आप अपनी बाइक को दे क्या सकते हो, तो उतनी आपकी बाइक आपको अच्छा परफॉर्मेंस भी निकाल कर देगी और उसकी लाइफ भी हमेशा बनी रहेगी और वो देखने में हमेशा ऐसी ही लगेगी कि अभी अभी आप उसको सर्विस स्टेशन से निकाल कर लेकर आए हो। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे मैंने अच्छे ढंग से इस पर एयर प्रेशर मारकर इसको साफ़ कर लिया है। इसका जो चेन पॉकेट है उसमें भी मैंने अच्छे ढंग से एयर मार लिया है। और इसके बाद मैं इसको लुब्रिकेशन ऑयल के साथ, लुब्रिकेंट ऑयल जो भी आता है स्प्रे वगैरह, उससे अच्छे ढंग से इसको लुब्रिकेंट कर दूंगा इसका, ताकि इसकी चेन की लाइफ भी अच्छे ढंग से बनी रहे। और ख़ासकर जो इसका साइड स्टैंड का सेंसर है, यहाँ पर भी आपका एयर प्रेशर मारना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और उसके बाद चैसिस फ्रेम, इसका फ्रंट मडगार्ड, हॉर्न, ईटीसी, जो भी आपको जगह दिख रही है जहाँ पर आपको पानी दिख रहा है वहाँ पर एयर प्रेशर ज़रूर मरवाएं, क्योंकि अगर आप एयर प्रेशर के साथ वो एक्स्ट्रा पानी निकाल दोगे तो आपकी बाइक में जंग बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और आपकी बाइक में अगर जंग नहीं लगेगा तो आपको कुछ भी एक्स्ट्रा खर्चा नहीं होगा। आप समझ सकते हो कि अगर आपकी बाइक में जंग लग जाता है तो उसके बाद उसको पेंट करने के लिए आपसे जो शॉपकीपर होते हैं वो कितना पैसा ले लेते हैं। तो आप देख रहे हैं बाइक वॉश करने के बाद, उसमें एयर प्रेशर मारने के बाद ये है फाइनल रिजल्ट। बाइक देखने में कितनी ज़्यादा सुंदर, खूबसूरत और न्यू ब्रांड लग रही है।
अब बात करते हैं कि जब मेरे भाई लोग न्यू बाइक लेते हैं तो वो उसमें एक गलती और कर देते हैं, वो उसकी लेमिनेशन करवा लेते हैं। मैंने भी करवाई है, पर लेमिनेशन करवाना बहुत अच्छी बात है। आप पीपीएफ करा सकते हैं, आप लेमिनेशन करवा सकते हैं, पर लेमिनेशन के साथ आते हैं कुछ एक्स्ट्रा केयर। सबसे पहले तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि सात से आठ महीने बाद आपको लेमिनेशन उतारनी लाजमी है, चाहे कुछ भी हो जाए। आठ, सात आठ महीने बाद आप अपनी बाइक में जहाँ जहाँ आपने लेमिनेशन करवाई है उसको रिमूव करा दीजिए और न्यू लेमिनेशन उसके ऊपर लगाइए। और अगर आप कंटिन्यूसली अपनी बाइक को बाहर खड़ी करते हैं और उसके ऊपर डायरेक्ट आपकी जो सन की लाइट होती है वो डायरेक्ट आपकी बाइक के ऊपर पड़ रही है, तो मैं तो आपको यही राय दूँगा कि आप अपनी बाइक में घटिया किस्म की लेमिनेशन बिल्कुल भी मत कराएँ, क्योंकि अगर आप ऐसा करवाते हो तो जो लेमिनेशन की फ़िल्म होती है वो बहुत ज़्यादा पतली होती है और वो अच्छी क्वालिटी की ना नहीं होती है, तो <clears throat> उसका जो गोंद होता है वो प्लस जो लेमिनेशन होती है वो वो आपके पेंट के साथ बॉन्डिंग कर लेती है। और उस बॉन्डिंग का रिजल्ट ये आता है कि जब आप अपनी बाइक की लेमिनेशन निकालते हो तो वो अपने साथ पेंट को भी लेकर उखड़ जाती है। अगर वो पेंट उसके साथ नहीं निकलता है तो वो वाइट हो जाती है और वाइट होने के बाद उसमें जैसे कोई चीज़ फट जाती है, ऐसे लकीरें से पड़ जाती है और उस टाइम आपको बहुत ज़्यादा खर्चा पड़ जाता है क्योंकि आपको सारे पार्ट्स न्यू पेंट करवाने पड़ते हैं। तो ये आपकी जेब पर बहुत ज़्यादा भारी पड़ सकता है। तो हमेशा मेक श्योर करें कि लेमिनेशन जब भी करवाएं सात से आठ महीने में इसको उतार लें। तो अब बात आती है हेडलाइट की, आपके फोग लैम्प की और जो आपके हॉर्न होते हैं इनको लेकर। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि कंपनी ने जो आपकी हेडलैम्प के लिए इलेक्ट्रिक सप्लाई दी है उसका कुछ पैटर्न है कि उसने हेडलाइट को आपके कितने एम्पियर की सप्लाई दी है और जो आपके इंडिकेटर है वहाँ पर कितना सप्लाई जा रहा है, आपके हॉर्न के लिए कितनी सप्लाई जा रही है। कुछ लोग क्या करते हैं कि वो हेडलैम्प में जो आपका बल्ब होता है उसको भी एलईडी बल्ब लगा लेते हैं, उसकी सप्लाई भी बढ़ा देते हैं और साथ साथ उसमें फोग लैंप लगा लेते हैं और फोग लैंप भी एक से दो नहीं चार से पाँच छः तक फोग लैंप लगा लेते हैं और इसके साथ अपनी बाइक में हॉर्न भी डबल हॉर्न कर लेते हैं। तो मैं उन सभी भाइयों से ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप ऐसी गलती करते हो तो उसका सीधा सीधा असर आपकी वायरिंग और आपकी बैटरी पर पड़ने वाला है, क्योंकि जो कंपनी ने आपकी इलेक्ट्रिक पार्ट्स के लिए सप्लाई दी है उसका कुछ पैटर्न है, उसने डिस्ट्रीब्यूट जो किया है आप, आपकी बाइक में इलेक्ट्रिसिटी, उसमें हेडलाइट को कितना करंट जा रहा है आपका, आपके इंडिकेटर को कितना करंट जा रहा है, हॉर्न को कितना करंट जा रहा है, उसके बेस के ऊपर ही उसने आपकी वायरिंग को डिज़ाइन किया है और साथ साथ आपकी बाइक के ऊपर बैटरी रखी है। तो अगर आप कुछ भी एक्स्ट्रा पार्ट इस पर लगाते हो और उन सभी को आप एक साथ यूज़ कर लेते हो, सपोज़ that आपने हेडलाइट में हेडलाइट का जो बल्ब है उसको भी हाई एम्पेयर का लगा दिया और साथ साथ इंडिकेटर में भी आपने बल्ब दूसरे चेंज कर दिए, इसके साथ आपने इसमें फोग लैंप लगा लिए और साथ साथ हॉर्न भी डबल वाले लगा लिए और आप एक साथ सभी को यूज़ कर लेते हो और रात में आपने सारे फोग लैंप जलाए हुए हैं, हेडलाइट भी जलाई हुई है और आप हॉर्न भी बजा रहे हो। तो जब भी आप ऐसी गलती करते हो तो उसका सीधा असर आपकी वायरिंग पर और आपकी बैटरी पर पड़ता है। और यहाँ तक देखा गया है कि ऐसे में आपकी बाइक में शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। तो अब आपके पास जो बुलेट है ये न्यू जनरेशन वाली बुलेट है, इसमें इलेक्ट्रिक पार्ट्स और सेंसर वगैरह बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप ऐसी गलती करते हो और आपके पास न्यू बाइक है तो उसकी गारंटी तक ख़त्म हो सकती है आपकी, क्योंकि कंपनी ने साफ साफ लिखा है कि अगर आप न्यू बाइक में कुछ भी इलेक्ट्रिक पार्ट्स चेंज करते हो तो उससे आपकी बाइक की जो गारंटी और वारंटी होती है उस पर असर पड़ने वाला है। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करें। और अगर आपको शौक़ है और आप लगा भी लेते हो, अपनी बाइक में फॉग लैंप लगा लेते हो या फिर हॉर्न लगा लेते हो डबल, तो हमेशा ये ध्यान रखें। और अगर आपको नहीं पता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपको एक जो उसका पैटर्न है कि कितनी कितनी इलेक्ट्रिसिटी आपकी किस किस पार्ट्स के लिए सप्लाई बनाई हुई है कंपनी ने, वो सारा आपको मैं इसका पैटर्न बता दूंगा, ताकि आप अगर इसमें कोई भी इलेक्ट्रिक पार्ट लगवाते हो तो आपको ये अच्छे ढंग से पता हो कि आपने किस टाइम में कौन सा पर्टिकुलरली जो इलेक्ट्रिक आपका हेडलाइट है या फोग लाइट लाइट है या कुछ भी जो आप इलेक्ट्रिक आपने लगा रखा है तो उसकी कैपेसिटी आप किस तरीके से मेजर कर सकते हो और आपको ये कैसे पता चल सकता है कि आपने किस टाइम क्या यूज़ करना है और क्या यूज़ नहीं करना है। और दूसरी बात आती है अब आपके ड्राइविंग स्टाइल के बारे में। कई लोगों को आदत होती है कि वो हाफ क्लच दबाकर ड्राइव करते हैं, तो ऐसा करना आपके बाइक के क्लच प्लेटों के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो जाता है। ऐसे में आपकी बाइक की क्लच प्लेट फूक भी सकती है। हमेशा मेक श्योर करें कि आपकी क्लच में जो फ्री प्ले बनी रहे, और अगर आप क्लच पर हाथ लगकर ड्राइव करते हो तो ऐसे में आपकी क्लच प्लेट फूक सकती है। जब भी आपने गियर शिफ्ट कर दिया उसके बाद आप क्लच को बिल्कुल फ्रीली छोड़ दें। और दूसरा, अपनी बाइक को के ब्रेक्स को इतना ज़्यादा टाइट ना करें कि इसमें फ्री प्ले ख़त्म हो जाए। जैसे आप देख रहे हैं इसमें भी फ्री प्ले है, ये वाली फ्री प्ले आपकी आपके पार्ट्स में ब्रेक के पैडल में और क्लच वाले एरिया में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इसको बिल्कुल ही टाइट कर दोगे तो कई लोग ब्रेक पैडल पर भी पैर रख कर चलाते हैं और क्लच को भी दबा कर चलाते हैं, तो ऐसे में आपके ब्रेक ड्रम में जो ब्रेक शू होते हैं वो भी घिस सकते हैं और आपका ब्रेक ड्रम तक ख़राब हो सकता है। और अगर आप क्लच को हाफ क्लच दबाकर बाइक ड्राइव करते हो तो ऐसे में आपकी क्लच प्लेटें फूक सकती हैं। तो हमेशा ये छोटी छोटी बातों का ध्यान रखोगे तो आपकी बाइक हमेशा ही आपको अच्छे ढंग से परफॉर्मेंस निकाल कर देती रहेगी। तो अब बात करते हैं उन भाइयों के लिए जिन्होंने न्यू बाइक ली है। तो मैं उनसे यही कहना चाहता हूँ कि जब तक आपकी बाइक के ऊपर आपका पूरी तरीके से हाथ ना बैठ जाए तब तक अपनी बाइक को हाई स्पीड पर ड्राइव मत करें। और ये हमेशा मेक श्योर करें कि जब भी आप बाइक ड्राइव करें तो उसके बारे में आपको फुल नॉलेज हो, क्योंकि कई भाई ऐसा करते हैं, ख़ासकर जो हिल एरिया में रहते हैं उनको मैं ये कहना चाहता हूँ कि उनको ये नहीं पता होता है कि उनकी बाइक किस टाइम क्या गियर मांग रही है, और वो कभी लो गियर में भी चल देते हैं और उनकी बाइक नॉकिंग करने लग जाती है, झटके मारना शुरू कर देती है। ऐसे में मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि जब भी कभी आपकी बाइक घुटने लगे या फिर उस वो झटके मारने लगे तो उसका गियर शिफ्ट कर लीजिए, उसको थोड़े हैवी गियर में ले आइए ताकि वो फ्रीली चल पाए। और अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो जो वो झटके लगते हैं उस टाइम आपको नॉकिंग की आवाज़ आती है, उसकी वजह से आपके चेन स्प्रॉकेट भी ख़राब हो सकता है और आपके इंजन के ऊपर भी एक्स्ट्रा लोड पड़ता है ऐसे में। तो ऐसी गलती कभी भी मत करें। जब भी आपको ऐसा लगे कि आपकी बाइक घुट रही है या फिर झटके मार रही है तो उसी टाइम उसको थोड़ा गियर शिफ्ट कर लें ताकि वो बाइक आपकी रिलैक्स हो सके और वो फ्रीली होकर आप चल सके। ऐसा करने से आपकी बाइक की लाइफ भी बनी रहेगी, उसके इंजन पर भी लोड नहीं आएगा और उसका चेन स्प्रॉकेट भी जल्दी से नहीं घिसेगा। तो इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे अगर तो मैं यही कहना चाहता हूँ आपसे कि आपकी बाइक हमेशा ही न्यू ब्रांड जैसी बनी रहेगी। और कुछ और टिप्स और ट्रिक्स भी हैं, पर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है तो जल्दी ही मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेकर आने वाला हूँ जिसमें हम बात करेंगे कि क्या ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स और हो सकते हैं जो आपका जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो आपकी बाइक की लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं और जिनको फॉलो कर कर आप अपनी बाइक को हमेशा न्यू ब्रांड जैसी रख सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में इसी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय, टेक केयर।